Today there are few Indians whatever their creed, आज कुछ ऐसे भारतीय हैं चाहे उनकी कोई भी जाति प्रजाति हो, who do not look back, जो पीछे पलट के नहीं देखना चाहते, विद प्राइड, बड़े ही गौरव से, ऑन their ancient culture, अपने प्राचीन संस्कृति को। ये बड़ी मजे की बात है राइटर ने कही, क्यों कही पता नहीं, लेकिन राइटर के अकॉर्डिंग भारत में कुछ लोग ऐसे हैं जो भारत के प्राचीन गौरव को, भारत के महान गौरव को बड़े ही गर्व के साथ अनुभव नहीं करते। And there are few intelligent, और कुछ ऐसे बुद्धिमान लोग भी हैं इंडियंस, भारतीय, who are not willing to sacrifice some of its effete elements, जो बहुत ही छोटी या तुच्छ, एफीट मीन्स एलिमेंट्स, तत्वों को सेक्रीफाइस नहीं कर सकते या जिसका बलिदान नहीं दे सकते, सो दैट इंडिया में डेवलप, जिससे भारत डेवलप माने विकास कर सके। हम ऐसा समझ सकते हैं, राइटर दो बातें हैं कहना चाह रहा है, इस कॉन्टेक्स्ट को समझेंगे। पहली बात, कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जो अपनी संस्कृति पर गर्व नहीं करते, ऐसी संख्या कम होगी, और इससे शायद कुछ ज़्यादा लोग ऐसे होंगे, थोड़े से ज़्यादा, जो किसी भी तरह का देश के लिए बलिदान नहीं कर सकते जिससे भारत की तरक्की हो। ठीक है, मुझे एक एग्जाम्पल याद आ रहा है, मुझे लगता है मुझे कोट करना चाहिए। कई बार टैक्स के बारे में ऐसे हम एडवर्टाइजमेंट देते हैं, देखते हैं टीवी पे कि सभी लोगों को टैक्स देना चाहिए, अगर हम सब लोग अच्छे से टैक्स दें तो देश हमारा तरक्की करेगा। तो कुछ लोग ज़रूर ऐसे होंगे जो शायद टैक्स देने से बचते हैं, अगर थोड़ा सा टैक्स दें तो देश का विकास हो सकता है। ये एग्जाम्पल मुझे लगा शायद। Politically and economically India faces many problems of great difficulty. Politically राजनीतिक तौर पर, इकोनॉमिकली आर्थिक तौर पर भारत बहुत सी समस्याओं का सामना कर रहा है। And no one can forecast, और कोई ऐसा नहीं है जो इस बात की भविष्यवाणी कर सके that her future with any certainty, कि भारत का जो भविष्य है वो पूरी तरह से कैसा होगा, इस बात में कोई निश्चितता नहीं है। तो इंडियंस बड़े, वो कहते हैं ना, अनप्रेडिक्टेबल होते हैं, चाहे वो किसी फील्ड में हो। अगर मैच खेल रहे हो तो कई बार ऐसा देखा गया है बहुत आसान टीम से हार जाएंगे और मजबूत टीम को हरा देंगे। एक छोटा सा एग्जाम्पल है कि हमारे यहाँ सर्टेनिटी का अभाव है, बिकॉज हम लोग बड़े इमोशनल होते हैं और हम दिमाग के बजाय फैसले ज़्यादातर दिल से लेते हैं। But it is safe to predict that, लेकिन ये भविष्यवाणी तो प्रिडिक्ट की जा सकती है कि whatever the future may be, हमारे देश के, देश का भविष्य चाहे जैसा भी हो, the Indians of coming generations, आने वाले समय के जो भारतीय होंगे, Will not be अनकन्विंसिंग, असंतुष्ट नहीं होंगे, एंड सेल्फ कॉन्शियस, सिर्फ अपनी परवाह करने वाले या हम कह सकते हैं स्वार्थी नहीं होंगे, कॉपीज ऑफ यूरोपियंस, यूरोपियों की तरह। जैसे वहाँ के लोग अपने बारे में सोचते हैं, देखा गया है वहाँ पर पेरेंट्स अपनी लाइफ जी रहे हैं, किड्स अपनी लाइफ जी रहे हैं, बच्चे अपने में बहुत जल्दी लाइफ अलग कर लेते हैं अपनी, और पेरेंट्स को भी इसकी परवाह नहीं। ऐसा मुझे मैंने देखा है या सुना है या पढ़ा है। लेकिन हमारे यहाँ हम लोग बहुत ही यू नो इन चीज़ों में इमोशनल होते हैं और पीढ़ी दर पीढ़ी अपने बच्चों से या अपने पूर्वजों से जुड़े रहते हैं और इसका बड़ा ख्याल रखते हैं कि हम इनसे हैं और ये हमसे हैं। ठीक है। But will what will be men rooted to their tradition, बल्कि हम ऐसे इंसान होंगे जो अपने ट्रेडिशन में या परंपराओं से कि रूट माने जड़ों तक गहरा होगा या ज़मीन से जुड़ा होगा या जड़ों, इसकी जड़ें हमारी संस्कृति की ज़मीन पर होंगी। Clear. Already after only seven years of independence, अभी आज़ादी के मात्र सिर्फ सात साल हुए हैं, तो ये लेसन लगभग 54 में लिखा गया है, 55 में, फिफ्टीज़ में लिखा गया है। The extreme of national self denigration and fanatical culture chauvinism are disappearing. आज हम देख रहे हैं हमारी संस्कृति में बहुत चेंज आ गया है।